हाय गाइस, तो स्वागत है आपका coc के और एक अमेजिंग एपिसोड में। और आज हम टी एच इलेवन की क्वीन को मैक्स करने वाले हैं। तो अभी हम अपनी क्वीन को ना 111 जेम्स डाल देते हैं अपग्रेड के लिए, और 49 की क्वीन हो चुकी है। हम 50 के लिए डालेंगे और बुक से फिनिश कर देंगे। तो और हमारे सुपर वॉल ब्रेकर्स अभी थोड़ी देर में ख़त्म होने वाले हैं, इसलिए मैंने पहले को की थी आर्मी। तो हम पहले फार्म करेंगे, तो मैं फार्म करके आता हूँ और सुपर वॉल ब्रेकर्स को मैं कुक करके फिर अपनी hybrid आर्मी कुक की उससे हम अटैक करेंगे। तो मैं अभी फार्म करके आऊँगा थोड़ी देर। तो हाँ गाइस, मैं आ चुका हूँ अपना फार्म करके और हमको अटैक करना है अभी टी एच इलेवन से विदाउट किंग एंड वार्डन के साथ। तो हम जाते हैं इस बेस के ऊपर और हमारे पास दो सुपर वॉल ब्रेकर्स है। तो चलो चलते हैं अटैक की तरफ। और इधर हम क्या करेंगे, इधर हम अपनी क्वीन को मतलब पहले सुपर वॉल ब्रेकर और हम दो लून्स, तीनों लून्स ड्रॉप करेंगे और बेबी ड्रैगन्स ड्रॉप कर देंगे। बीच वाले लून के पास क्वीन और हीलर्स को ड्रॉप कर देंगे और सेकंड वाला सुपर वॉल ब्रेकर हम ड्रॉप कर देंगे, जिससे अंदर वाली लेयर फूट जाए जो ईगल मतलब क्वीन ईगल को ले जाए। तो हम कर देते हैं इधर पहले रेज और एक सुपर वॉल ब्रेकर ड्रॉप कर देते हैं। और सुपर वॉल ब्रेकर किधर चला गया है, दूसरी साइड की वॉल तोड़ दी है और ये एयर डिफेंस भी टारगेट करने लग गया है। तो थोड़े हॉक्स डाल देते हैं अपने, और इधर भी थोड़े हॉक्स डालने हैं जिससे सीसी ल्यूर करना है हमको। तो सीसी ल्यूर तो हो चुका है, अभी हॉक्स डालने की कोई ज़रूरत नहीं है हमको, फिर भी डाल देते हैं कि पूरा सीसी तो ल्यूर हुआ है ना। हाँ, तो पूरा सीसी तो ल्यूर हो चुका है। इधर एक पॉइजन डाल देते हैं और बस, बाकी रेस तो नहीं, हमारे रेस पे सारे ख़त्म हो चुके हैं। और इलेक्ट्रो ड्रैगन मर चुका है। इधर हम इस साइड में सीज बैरक ड्रॉप कर देते हैं अपना, और अपने माइनर्स को ड्रॉप करेंगे हम थोड़ी देर में, और हॉक्स को भी ड्रॉप कर देंगे। और क्वीन की हेल्थ तो ठीक ठाक है अभी बची हुई। तो इधर मिनियंस को ड्रॉप कर देते हैं। मिनियंस में इसलिए लेके आता हूँ कभी कभी क्लीन अप, और अगर लावा हाउंड निकला तो उनके पप्स को मारने के लिए। तो अब हम माइनर्स एंड हॉक्स को ड्रॉप कर देते हैं। एक हीलिंग स्पेल ड्रॉप करेंगे इधर बम टावर के पास। और हमारे पास किंग नहीं है, किंग होता तो अच्छा होता। और पेका कौन सी वॉल तोड़ रहा था, तो इधर एक और एक हीलिंग स्पेल ड्रॉप कर देते हैं टाउन हॉल के पास। और हम इधर एक इनविजिबिलिटी स्पेल डाल देते हैं जिससे माइनर्स टाउन हॉल के ऊपर जाए, ना कि अल्टर मतलब किंग के अल्टर के ऊपर। और, और इधर एक हीलिंग स्पेल ड्रॉप कर दिया हमने। और अभी सिर्फ पिक का एक अंदर है और बहुत सारे विजार्ड्स बचे हुए हैं। क्वीन की एबिलिटी ऑटो पॉपअप हो चुकी है शायद से, और हीलर्स मर चुके हैं, मतलब एक ही, एक दो तीन, दो हीलर्स मर चुके हैं, तीन हीलर्स बचे हुए हैं। और थोड़े माइनर्स बचे हुए हैं। वार्डन नहीं है, नहीं तो वार्डन की एबिलिटी से सब हॉक्स एंड माइनर्स बच जाते आराम से। और सिंगल इन्फिर्नो बचे हैं जो पूरा मतलब हाई मतलब पूरा अटैक की वाट लगा सकते हैं सिंगल इन्फिर्नो। और शायद से ये अटैक थ्री स्टार नहीं लगेगा क्योंकि क्वीन के ऊपर सिंगल इन्फिर्नो लॉक हो चुके हैं। ना ही क्वीन की एबिलिटी है, ना ही क्वीन के पास मतलब कौन सा इनविजिबिलिटी स्पेल डालने के लिए है, ना ही फ्री स्पेल भी है। तो ये अटैक हमारा फेल हो चुका है 95 96 परसेंट आ चुका है। और कितना परसेंट जाएगा? शायद से 97 आ जाएगा, एक परसेंट हो जाएगा और और 97 परसेंट के ऊपर हम फेल करेंगे क्योंकि अगर हमारा किंग और वार्डन होता तो हम ये अटैक भी थ्री स्टार कर लेते शायद से। तो ये एक एक परसेंटेज निकल चुका है। और तो कैसी लगी मेरे को कमेंट्स में लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब सब कुछ कर देना। ओके बाय। और आज हमारा टू स्टार लगा है अटैक।